गाँधी संस्मरण। प्रतिज्ञा। गांधी जी गीता की भांति ही कर्म करने तथा फल की इच्छा न रखने की प्रेरणा दिया करते थे, पर लोगों को सत्य की राह पर चलना सिखाते थे और दिग्भ्रमित लोगों को सही राह पर लाना अपना कर्तव्य समझते थे। भारत के स्वाधीन होने के कुछ महीने पूर्व गांधी जी विश्राम के लिए महावीर त्यागी के साथ मसूरी गए। ये इलाका श्री महावीर त्यागी का ही था। एक दिन गांधी जी धूप में चटाई पर कुछ लिख रहे थे, तभी त्यागी जी एकांत पाकर उनके चरणों पर गिर पड़े। दो क्षण मौन रहने के बाद गांधी जी ने उनसे पूछा, आज तूने ऐसी बेवकूफ़ी क्यों की? पहले तो ऐसा नहीं करता था। त्यागी जी तुरंत कोई उत्तर न दे सके। कुछ देर चुप रहने के बाद हाथ जोड़कर बोले, इस मानस गात को पुनीत चरण छूने का कभी साहस ही ना हो सका। गांधी जी ने पूछा तो आज कैसे हुआ? त्यागी जी ने कहा, मैंने प्रतिज्ञा की थी कि झूठ नहीं बोलूँगा, सिगरेट नहीं पीऊँगा, गुस्सा नहीं करूँगा, साला कहने की आदत छोड़ दूँगा, दैनिक व्यायाम करूँगा और चरखा काटूँगा। लेकिन आत्मबल की कमी के कारण आज भी झूठ बोलता हूँ, सिगरेट पीता हूँ, गुस्सा करता हूँ, साला कहने की आदत भी नहीं छूटी, न व्यायाम करता हूँ और न ही चरखा चलाता हूँ। लेकिन आज एक छोटी सी प्रतिज्ञा की है कि जिन हाथों से चरण छुए हैं उनसे किसी का अहित नहीं करूँगा। शायद शुभ चरणों के प्रताप से इस प्रतिज्ञा को निभाने में मैं सफल हो जाऊँ। ये सुनकर लोगों के मन का एक्सरे करने वाली आंखों से गांधी जी ने त्यागी जी की आत्मा का एक्सरे किया और बोले, अच्छी प्रतिज्ञा की। कुछ देर चुप रहने के बाद फिर कहा, इस प्रतिज्ञा के बाद तो किसी अन्य प्रतिज्ञा की आवश्यकता ही नहीं। एक के साथ है सब सज जाता है। तुम्हारी इस प्रतिज्ञा के सफल होने पर संपूर्ण आत्मा को बल मिलेगा, सिगरेट भी छूट जाएगी। ऐसी प्रतिज्ञा करने के लिए तो प्रतिदिन चरण छू सकते हो।
आप सुन रहे हैं रेडियो अर्पा।